आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om Graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस photoshop ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं किसी भी फोटो में अगर आपको background change करना है या फिर background को ब्लर करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हैं photoshop में। तो आज इसी का ट्यूटोरियल हम आपके सामने लेके आए हैं। तो हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड कुछ भी जानकारी लेना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आपके पास photoshop का कोई भी लेटेस्ट वर्जन photoshop होना चाहिए। मेरे पास photoshop 2022 है और इसी में हम आपको आज करके दिखाने वाले हैं। सिर्फ आप एक सेकेंड दो सेकेंड में इसको कर पाइएगा। तो जैसे कि मेरे पास ये photoshop ओपन हो गया और मेरे पास एक फ़ोटो है, आप देख सकते हैं इस तरीके का एक फ़ोटो मेरे पास है। अब इसे हमें क्विकली इसका background को चेंज करना है तो किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे आप एक सिलेक्शन टूल पे आप आ जाइएगा, जैसे यहाँ पे क्विक सिलेक्शन है, मैजिक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा ऊपर में आपको दिखाई पड़ेगा सेलेक्ट सब्जेक्ट और सेलेक्ट एंड मास्क, ये दो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई पड़ेगा। या फिर आप यहाँ से भी जा सकते हैं, जैसे आप सेलेक्ट पे जाइएगा तो यहाँ पे भी आपको सब्जेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सब्जेक्ट पे क्लिक कीजिएगा तो ये ऑटोमेटिक जो है सिलेक्शन बना लेगा जहाँ जहाँ ये है। देखिए यहाँ पे सिलेक्शन इसका बन गया है। अब क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे एक मास्क लगा देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप देख सकते हैं कि इसका जो background था वो बिल्कुल रिमूव हो चुका है। तो इसका background तो रिमूव हो गया है। अब दूसरा इसमें background को हमें फिल करना है। तो background फिल करने के लिए आप किसी भी background को ले लीजिए, लेकिन आप ये चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जिस तरीके का background पीछे लगा हुआ था कोशिश कीजिए कि उसी तरीके का background वहाँ पे फिल करे, ताकि थोड़ा मोड़ा जो कटिंग में प्रॉब्लम होगा वो पता नहीं चलेगा। तो यहाँ से मैंने एक background को सेलेक्ट किया और यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप किया। यहाँ पे हमने ले आया background को और background को हम नीचे कर लेंगे यहाँ से। अब ये background को हमें एडजस्ट कर लेना है, कंट्रोल टी प्रेस करके इस तरीके से इसे एडजस्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि फाइनली ये मेरा background चेंज हो गया इस फोटो में। तो अब हम दूसरा फोटो में ट्राई करके देखते हैं इस चीज़ को। इसका तो background हमने चेंज कर दिया। अब हम आपको बताते हैं कि background को ब्लर कैसे करेंगे। ब्लर करने का भी एकदम सिंपल तरीका है, वहाँ पे आप देख लीजिए कि किस तरीके से हम background को ब्लर करते हैं। जैसे कि मान के चलिए मेरे पास एक कपल का फ़ोटो है और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके हमने photoshop में ले आया। अब इसका background तो ऑलरेडी ब्लर है, लेकिन अब इसमें ब्लर क्या करेंगे, लेकिन फिर भी हम आपको तरीका बता देते हैं। तरीका क्या है इसका, सबसे पहले एक कॉपी बना लीजिए, कंट्रोल जे प्रेस करके कॉपी बन गया इसका। जैसे ही कॉपी बनेगा इस, इसको फिर से वही काम करना है जो हमने background चेंज करने में किया था। इसको क्या करना है, सेलेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, इसका सिलेक्शन बन जाएगा।
इसका सिलेक्शन बन चुका है। अब यहाँ से हम एक मास्क क्रिएट करेंगे। अब नीचे वाले जो हमने कॉपी बनाया था नीचे पे आ जाएंगे। यहाँ पे फिल्टर में चले जाना है, ब्लर में जाना है और यहाँ गॉसियन ब्लर लिखा हुआ है। यहाँ जैसे ही गॉसियन ब्लर पे क्लिक कीजिएगा तो अब देखिए इसको जितना ब्लर आपको करता है, जैसे आपके क्लाइंट के अनुसार जितना उनको ब्लर चाहिए उतना आप कर सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं। इसमें एक चीज़ और क्या कर सकते हैं कि आप background के साथ छेड़छाड़ भी कर सकते हैं। background के साथ छेड़छाड़ कैसे कर सकते हैं, जैसे इसका हमें लाइट थोड़ा सा कम करना है तो आपको क्या करना है, इमेज में जाना है, एडजस्ट में चले जाना है और यहाँ पे आप कर्व ऑप्शन का यूज कीजिए और इसको आप थोड़ा सा कम कीजिए तो देख सकते हैं एक अलग इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। कंट्रोल यू प्रेस कीजिए, आप यहाँ से इसका सेचुरेशन को आप घटाइए बढ़ाइए तो एक थोड़ा सा इसमें और दिखेगा। मतलब जितना आप फोटो में उसको छेड़िएगा उतना वो थोड़ा बेस्ट लगेगा। देखिए पहले फोटो किस तरीके का था, अभी कैसा हो गया। तो आप background को भी ब्लर कर सकते हैं, background को चेंज भी कर सकते हैं, क्विकली कर सकते हैं इसमें। लेकिन ये सब photoshop में नहीं होगा। जो लेटेस्ट photoshop है, photoshop 2020 हो गया, photoshop 2022, 2021, ये सब photoshop में संभव है। अब एक फ़ोटो में और हम आपको background remove करके दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे हमने एक फ़ोटो लिया, ड्रैग एंड ड्रॉप किया, यहाँ पे आ गया। अब इस फोटो को हमें background change करना है तो करना क्या होगा, यहाँ से सिर्फ सेलेक्ट एंड सब्जेक्ट पे क्लिक करना है, इसका सिलेक्शन बन जाएगा। इसका सिलेक्शन बन गया। अब क्या करना है, यहाँ पे मास्क क्रिएट कर लेना है। इसका कटिंग कंप्लीट हो गया। अब एक background को ले लेते हैं। जैसे कि मेरे पास ये background है, इस background को ले लिए, यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिए। अब इसे क्या करेंगे, हम खींच के बड़ा कर लेंगे और इसको नीचे कर लेंगे, background को नीचे कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये background चेंज हो चुका है। इसको हम थोड़ा सा और एडजस्ट कर सक कर लेते हैं। देखिए कितना कंप्लीट ये चेंज हो गया, लग नहीं रहा है कितना जल्दी, ना कोई कटिंग करने का प्रॉब्लम है इसमें ना कुछ, तुरंत आप background को चेंज कर सकते हैं। बाकी इसका अगर एडवांस आपको तरीका जानना है तो इसका एडवांस भी हमने इस ट्यूटोरियल में बताया हुआ, आप पीछे वाला वीडियो देखिए, इसका एडवांस कटिंग हम आपको बताए हुए हैं, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड कुछ भी जानकारी लेना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो फ्रेंड्स आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।